Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. तो ये बर्फ़ से दिखने वाली चीज़ क्या है आपको पता है? शायद कई लोगों को पता हो, लेकिन जिन्हें नहीं पता है उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, ये है गोंद कतीरा। तो आज मैं गोंद कतीरे से ही बहुत ही फायदेमंद हेल्थ ड्रिंक बनाना बताऊंगी। गोंद कतीरे के फायदे तो इतने हैं कि गिनाना मुश्किल है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको दिखाती हूँ गोंद कतीरा होता कैसा है। देखिए इस तरीके का गोंद कतीरा होता है। तो शायद कई लोगों को ना पता हो तो मैं बता देती हूँ कि गोंद और गोंद कतीरे दोनों अलग-अलग चीज़ें होती हैं। गोंद होता है उससे लड्डू बनाया जाता है और गोंद कतीरा जो होता है वो ज़्यादातर हम शरबत या हेल्थ ड्रिंक में डाल के पी सकते हैं। देखिए इस तरीके का ये गोंद कतीरा होता है। मैंने इसे ऑनलाइन मंगाया हुआ था। ये वैसे भी मार्केट में इजीली मिल जाता है, आप कहीं से भी ले सकते हैं। देखने में एकदम क्रिस्टल जैसा होता है। तो चलिए मैं आपको भिगा के दिखाती हूँ कि कितना गोंद कतीरा हम भिगाएं कि कितना हो जाता है वो। देखिए चम्मच में मैंने निकाल लिया है, आधा चम्मच से भी कम है ये। और इतने थोड़े से गोंद कतीरे में हमें पानी खूब सारा डालना है, इस चीज़ का ध्यान रहे, नहीं तो फूलेगा नहीं अच्छी तरीके से। देखिए आधा चम्मच गोंद कतीरे में मैंने एक ग्लास पानी लिया है। पानी एकदम नॉर्मल होना चाहिए, ठंडा गर्म कुछ नहीं डालना है इसमें। और ये फूलने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मतलब आप तीन से चार घंटे इसे रखें या तो ओवरनाइट सोक करके रखें तो ज़्यादा बेटर है। तो इसे मैंने रात में भिगाया हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगी किस तरीके से फूला हुआ है। तो तभी मैंने ले लिया है एक दूसरी कटोरी, उसमें डाल देना है एक चम्मच के करीब चिया सीड और चिया सीड को हम थोड़ा सा पानी डाल के भिगा देंगे। देखिए इसमें भी इतना पानी डालना है ताकि ये अच्छी तरीके से डूबा रहे। एक चम्मच में करीबन आधा ग्लास पानी तो जरूर डाल देना है। ये भी फूलता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसको चम्मच से घोल के और इसे भी रख देंगे दो घंटे के लिए। तो देखिए मैंने रात में भिगाया हुआ था, वो है ये गोंद कतीरा। सिर्फ आधा ही चम्मच हमने भिगाया था, देखिए कितना हो गया फूल के। गोंद कतीरे के अनेकों बेनिफिट्स हैं, जैसे हमारे हड्डियों को मजबूत करता है, हमारे स्किन पे ग्लो लाता है और हमारे पेट में ठंडक देता है। और तो और हमारी आंखों के लिए भी बहुत ही फायदेमंद होता है ये। तो देखिए चिया सीड भी फूल चुका है इस तरीके से। देखिए इसे भी हमने एक चम्मच भिगाया था, करीबन ये डबल हो चुका है। और अब मैंने ले लिया है ये मिश्री। मिश्री भी दो टाइप की आती है, ये छोटी वाली मिश्री है, बड़ी वाली भी मिश्री आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने छोटी वाली मिश्री ली है, एक चम्मच के करीब मिश्री ले लिया है और इसे ग्लास में डाल देना है। और एक ही चम्मच हमें चिया सीड लेना है जो हमने भिगा के रखा हुआ है। बहुत ही फायदेमंद हेल्थ ड्रिंक है ये, ज़्यादातर गर्मियों में पिया जाता है। और अब चलिए मैं दिखाती हूँ आपको गोंद कतीरा कितना लेना है। हमने इतना भिगा के रखा है, हमें पूरा बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच ही लेना है। तो एक चम्मच हमने गोंद कतीरा डाल दिया ग्लास में। और अब डालेंगे इसमें एकदम ठंडा दूध। इसे ठंडे दूध में लेना है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान देना आप, कभी भी इसको गर्म दूध में बिल्कुल नहीं पीना है। और या फिर कभी लेते हो आप तो इसे शरबत में या फिर नींबू पानी के साथ ले सकते हो। अभी इन सब सारी चीज़ों को चम्मच से अच्छी तरह से घोल लेना है। ये हेल्थ ड्रिंक कोई भी पी सकता है, बच्चे बूढ़े बड़े।
ये ड्रिंक दिन भर में एक बार आप ले सकते हो। इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है, ये पेट को ठंडा रखता है और वेट लॉस में बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो कैसा लगा हेल्थ ड्रिंक जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।